नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, कौशल रोजगार निगम से जुड़ी हुई दो बड़ी अपडेट दोस्तों आ रही हैं। बता दें आप लोगों को कुछ बदलाव किए गए हैं कौशल रोजगार निगम की भर्ती में, प्रक्रिया में कह सकते हैं दोस्तों, भर्ती प्रक्रिया में कुछ बदलाव किए गए हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण जो पॉइंट दोस्तों जो परेशान करते रहते हैं साथियों को, उनमें सुधार किया गया है। जी हाँ, सबसे पहले तो दोस्तों ये है कि हरियाणा में जिले से बाहर नहीं दी जाएगी कौशल रोजगार निगम कर्मचारी को नियुक्ति। जी हाँ दोस्तों, जिस भी जिले का क्रम मतलब कैंडिडेट होगा उसी जिले में उसको नौकरी दी जाएगी। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि प्राथमिकता तो ये रहेगी उसी के ब्लॉक में नौकरी दी जाए। जी हाँ, ब्लॉक में यानी कि उसी के खंड में नौकरी दी जाए। अगर उसके ब्लॉक में नौकरी नहीं है, पद खाली नहीं है, तो सिलेक्ट होने पर उसके आसपास के ब्लॉक में वो नौकरी उसको दी जाए। आसपास के ब्लॉक में नहीं है तो कम से कम उसके जिले के अंदर ही उसको जो है रखा जाए। बहुत सारे कर्मचारी साथियों को दोस्तों ये शिकायत रहती थी कि उनका जो नंबर है, उनकी जो नौकरी है वो बहुत दूर, यानी कि किसी को सौ किलोमीटर दूर जो मिली है, किसी को दो सौ किलोमीटर दूर जो मिली है, उनका आने जाने में रहने में बहुत ज़्यादा खर्च हो जाता है। तो इस मुद्दे को उठाया गया विधानसभा में। तो अब यहाँ पर यह निर्णय लिया गया है कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत जो भी भर्तियाँ होंगी वो अभ्यर्थी जिले में ही ड्यूटी करेगा। प्राथमिकता संबंधित के ब्लॉक में रहेगी। खाली पद नहीं होने होने पर यहाँ पर आसपास के ब्लॉक में और आखिर में जिले में ही नियुक्ति दी जाएगी। यहाँ पर यह बात बताई गई है सीएम साहब के द्वारा। सीएम साहब ने बताया कि एक लाख आठ जो कर्मचारी हैं पहले से आउटसोर्सिंग के तहत नियुक्त थे, उन्हें निगम में शामिल कर लिया गया है। इसके अलावा अठारह हजार नई नियुक्तियां भी दी गई हैं। एक तो दोस्तों ये पॉइंट है जो सबसे अच्छा पॉइंट कह सकते हैं कि भाई अब यहाँ पर जो साथी हैं वो परेशान नहीं होंगे, उनके ज़िले में ही उनको नौकरी मिलेगी। दूसरी जो अच्छी बात यहाँ पर जो है, एक और बात पॉइंट निकल कर सामने आया है वो ये है कि कई बार ये देखने में आया था कि जो कौशल रोजगार निगम है दोस्तों वो तो ज्वाइनिंग लेटर है, जो ऑफर लेटर है जारी कर देता, लेकिन विभाग उसको जो है ज्वाइनिंग नहीं देता। बहुत सारे कर्मचारियों के साथ ऐसा देखने में आया था। जब स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा हुआ था ये मामला कि भाई जो है कौशल रोजगार निगम ने ऑफर लेटर दे दिया, ज्वाइनिंग करने के लिए पहुंचे तो वहाँ पर जो भी अधिकारी था उसने कह दिया हमें ज़रूरत नहीं, ठीक है आपको ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी। तो बहुत सारे लोग, लोगों के साथ ऐसा हुआ था। लेकिन अब यहाँ पर दोस्तों जो है सामने बात निकल कर आई है भाई विधानसभा में यहाँ पर ये जो है सात चीज़ें सामने आ रही हैं। यहाँ पर बताया गया है, आप लोग देख पाएंगे हरियाणा कौशल रोजगार निगम के जो है पॉइंट पर यहाँ पर इसमें ये चीज़ अलग से दी गई है। अब निर्णय लिया गया है कि संबंधित विभाग द्वारा आवश्यकता अनुसार कर्मचारियों की जो मांग हरियाणा कौशल रोजगार निगम को भेजी गई है उस मांग में विभाग कर्मचारियों के चयन से पहले बदलाव कर सकता है, यानी कि डिमांड में बदलाव कर सकता है। चयन होने के बाद, जी हाँ, चयन होने के बाद विभाग को कर्मचारी को ज्वाइन करवाना अनिवार्य होगा। तो अनिवार्य हो जाएगा, यानी कि जब डिमांड भेज रहा है तभी बदलाव कर लो भाई जो करना है। अगर आपको दस कर्मचारियों की डिमांड भेजी है तो उसी टाइम आप बता दो, अगर आपको कम करना है भाई आठ लेने हैं, नौ लेने हैं, पाँच लेने हैं, चार लेने हैं। लेकिन अगर अगर दोस्तों ज्वाइनिंग लेटर जारी कर दिया, ऑफर लेटर जारी कर दिया कौशल रोजगार निगम ने, तो उसको ज्वाइनिंग देना अनिवार्य हो जाएगा विभाग को, बाद में वो मना नहीं कर सकता ऑफर लेटर जारी होने के बाद। तो यहाँ पर ये भी बड़ा बदलाव किया गया है, इसकी जानकारी विधानसभा में दी गई है मुख्यमंत्री साहब के द्वारा। तो इससे बहुत जो है राहत मिलेगी। काफ़ी सारे जो पॉइंट है, जैसे कि हम स्टार्टिंग में भी कहते थे कि भी ये चीज़ें ना धीरे धीरे सुधार होंगी, जैसे जैसे समस्याएं सामने आएंगी उन पर काम होगा और उनका जो है समाधान भी होगा। तो अब एक समाधान तो ये हो गया कि जिले में ही नौकरी मिलेगी। दूसरा समाधान दोस्तों ये हो गया कि अब जो अगर ऑफर लेटर जारी कर दिया तो उसको जो है ज्वाइनिंग देना अनिवार्य हो जाएगा विभाग को, तो वो मना नहीं कर पाएगा। तो दोनों ही अच्छी खबर कह सकते हैं, दोनों ही अच्छे पॉइंट कह सकते हैं कौशल रोजगार निगम के मामले में। जो शिकायतें आती थी उनका जो है एक समाधान यहाँ पर निकालने का प्रयास किया है सरकार ने। तो कैसे लगी दोस्तों आप लोगों को ये अपडेट कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें दोस्तों, साथ शेयर करें। Thank you very much.